अजमीर लोकसवा सीट पर कॉंगर्स प्रतेशी रिजू जुनजनवाला ने चुनावी प्रचार अभियान शिरू कर दिया है। पर्क के दोरान जगह जगह पर लोगों ने कॉंगर्स प्रतेशी का जोड़ा तरीके से स्वाकत दिया। जनसब पर करके निकले कॉंगर्स प्रतेशी रिजू जुनजनवाला से बात की हमारे समवाद दाता आशिश्टिवाडी ने। बहुत अच्छा बनावा है। पिछले 20 दिन से जो महाल था वो एक और गती लिये जा रहे है। दिन पर दिन हम जो देख रहे हैं लोग जुडते जा रहे हैं। और एक पूरे तरह से जो मैं पहले से देख रहा था कि है कॉंगर्स के लिए जो इलहर है। ये अब एकदम जाते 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 जैसे चुनाव पास आते जा रहा है। ये और बड़ी होई जाती है। जाते जाते एक रहा हैं से जोड़ी जोड़ी हुआ हैं लोगों के बीच में रहे हैं। क्या थरुटाक्व तो झो में मुद्दे मेरे और पानी की समस्या पूरे अज्मेर में चैस्टो जले हो यहाँ पैसद में पाणी की समस्या बहुत गंबीर है और दूसरे जो हैं यहां पर ओद्योगेक विकास, एक ओद्योगेक करांती लानी है, युवा को रोजगार देना है, ताकि अजमेर में विकास हो, मिलने तीसों और कोई मुद्धा नहीं है, ते किसी और मुद्धे में जाना नहीं चाहिए। पती ने तुद सचिन पाइलेक जी ने करा हो, उसका मेरे को मौका भिया गया है, तो एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी भी है मेरे पे, लेकिन मैं समझता हूँ कि मैं यह जिम्मादारी पे पूरा पर देखरा हूँ है। पती ने को देखिए, उनके पास कोई मुद्धे नहीं है, सिरफ एक नैशनलिजर्म, मोदी जी और बात। आपके मादें से हमारे जो भागीरत चौधरी जी है, मैं उनको आमंतरत करना चाहता हूँ है, बहुत खुशी है मुझे, कि पिछले दो देन से हमारे चुनाव को देखते हुए, उन्हों में भी थोड़े यह मुद्धे उठाने चालू कर दिये, तो हम बैठे साथ में, मैं किस को वोट करना है और किस दिशा में जाना है, तो यह थे वीजू जुन जुन वाला जो कि अजमे लोगस्वा स्ट्रेट से कॉंग्रेस के प्रत्याशी है, इनके तमाम वादे जिन पर जनता कितना वरोसा जता की है, इस बात का पता लगेगा 23 मै को, कैमरा परसन सुनीर श किस दिवारी, Evert TV, आश्मेट